जी हाँ दोस्तों, धीरे धीरे डिश वॉशर्स का चलन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे जैसे लोगों को मालूम पड़ रही है कि जो डिश वॉशर है उससे जो क्लीनिंग होती है हमारे हाथों से भी अच्छी वो क्लीनिंग करता है और 99.9% जो बैक्टीरियाज है, जर्म्स हैं, उनको किल करता है, आपका टाइम भी बचाता है और आपके हाथों में जो सोप सॉल्यूशंस आप आधे आधे घंटे जो बर्तन धोते हैं वो लगता है वो भी आपको छुटकारा मिलता है। ऐसे कई सारे बेनिफिट्स होते हैं और साथ में इनकी प्राइस रेंज भी काफ़ी अफोर्डेबल हो गई है। पहले के ज़माने में बहुत महंगे आते थे, लेकिन अब धीरे धीरे हर घर में ही होने लगे हैं और मुझे लगता है कि वॉशिंग मशीन की तरह ये भी अब हर घर में अवेलेबल हो जाएंगे और वही कारण है कि आप आप भी ढूंढ रहे हैं एक best dishwasher. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे best dishwasher in India 2022 के बारे में। बेस्ट से best dishwasher मैं आपको इस वीडियो में सजेस्ट करने वाला हूं। दोस्तों इस वीडियो के शुरुआत में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा, अगर आप सच में एक dishwasher ढूंढ रहे हैं या फिर आपके पास ऑलरेडी dishwasher है, ये वीडियो आपके लिए बना हुआ है और बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि dishwasher लेने से पहले क्या-क्या ऐसी जरूरी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। उसके बाद मैं आपको पांच डिशवॉशर्स में बताऊंगा जो India में काफ़ी अच्छे हैं, जिनकी सर्विसेज काफ़ी अच्छी है, जिनकी क्लीनिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सारे पैरामीटर्स ध्यान में रखे हैं। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊंगा 10 से 12 ऐसे पॉइंट्स जो एक dishwasher लेने के पहले आपको पता होना चाहिए या फिर उन्हें यूज़ करने से पहले आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप सच में एक dishwasher ढूंढ रहे हैं बहुत अच्छा सा, जो आपको बहुत अच्छी सर्विस दे और आपका स्ट्रेस फ्री काम हो, ये वीडियो पूरा देखते रहिएगा। चलिए शुरू। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shopping Guru India. मेरा मिशन आपको बहुत सही प्रोडक्ट रिकमेंड करना है, आपका पैसा सही जगह इन्वेस्ट कराना है और आपकी शॉपिंग को बहुत ज़्यादा इजी कराना है। तो अगर आपको मेरा ये काम पसंद आता है, ये वीडियो पसंद आता है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप सब्सक्राइब का बटन दबा देंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी और हमारी मुलाकात दोबारा होती रहेगी और मैं उसी वजह से मोटिवेटेड रहता हूँ और इस तरह के कंटेंट्स लाता रहता हूँ। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं dishwasher क्या है। Dishwasher एक बर्तन धोने की मशीन है, सीधे शब्दों में कहा जाए तो। उसमें सोप सॉल्यूशंस का यूज होता है, कई सारे क्लींजर का यूज होता है, साथ में स्टीम के साथ में, वाटर जेट्स के साथ में और हॉट वाटर के साथ में सभी चीज़ें उसमें चलती है। ऑटोमेटिक मशीन है और अपने आप पूरा बर्तन इसमें मंज भी जाता है और सूखा सुखाया धुला धुलाया बर्तन आपको बिना किसी परेशानी के मिल जाता है। दोस्तों शुरू करते हैं dishwasher buying guide और सबसे पहली चीज यहाँ पे आ जाती है कि कौन सी साइज का dishwasher आपकी फैमिली के लिए सही रहेगा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अलग-अलग प्लेस सेटिंग के साथ में ये आता है। 8 प्लेस सेटिंग आपकी 2 या 3 मेंबर्स की फैमिली, इवन 4 मेंबर्स की फैमिली के लिए भी काफ़ी बढ़िया होती है। और 8 प्लेसिंग में आपको समझाना चाहूँगा, 8 प्लेस सेटिंग्स में आपके अप टू 96 यूटेंसिल्स आ जाते हैं। उसमें अलग-अलग आपको कंपार्टमेंट मिलते हैं जिसमें आप 8 डिनर प्लेट रख सक-, रख सकते हैं, 8 सूप प्लेट रख सकते हैं, ऐसे 8-8 चीज़ें आप रख सकते हैं। और जो बड़ी चीज़ें हैं जैसे डेजर्ट बाउल है, या फिर मीडियम सर्व बाउल है वो आप एक एक रख सकते हैं। तो ऐसे करके आपके पूरे 96 यूटेंसिल्स 8 प्लेस सेटिंग्स में आ जाते हैं। वैसे ही आपकी फैमिली में अगर 5 से 6 मेंबर्स हैं तो आप 12 प्लेस सेटिंग वाला लीजिए, और अगर 6 मेंबर से ज़्यादा है, 7-8 मेंबर है, तो आप फिर 13 प्लेस या 14 प्लेस वाला लीजिए, काफ़ी बढ़िया रहेगा। और अगर आप कम फैमिली मेंबर है और अगर बड़ा साइज भी ले लेते हैं तो आप हाफ लोड पे चला सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा टाइप्स भी आते हैं। अगर आपको टेबल टॉप लेना है या फिर आपके, आपको कहीं ऊपर जगह रखना है तो आप छोटा कॉम्पैक्ट साइज ले सकते हैं, ये 8 प्लेस सेटिंग्स में ही आपको मिलेगा। उसके अलावा इनबिल्ट होता है जो किचन के अंदर फिक्स हो जाता है, और एक क्लास टाइप होता है जो होता है स्टैंडिंग, फ्री स्टैंडिंग, जिसे आप वॉशिंग मशीन की तरह कहीं भी रख सकते हैं और अपना यूज ले सकते हैं। तीसरी बात यहाँ पे आ जाती है नॉइस लेवल्स की। अगर नॉइस लेवल्स 40 से 50 डीबी के बीच में है तो काफी साइलेंट काम करेगा और बढ़िया आपका काम हो जाएगा। चौथी बात यहाँ आ जाती है ब्रांड्स की, और ब्रांड्स में मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप नए ब्रांड्स पे अभी भरोसा मत कीजिएगा। सैमसंग है, एलजी है, ये ब्रांड्स आईएफबी है, बॉश है, ये सारे ब्रांड्स काम कर रहे हैं, तो क्यों, क्यों हमें नई ब्रांड्स पे जाना है। इन पे आप भरोसा कर सकते हैं, काफ़ी बढ़िया आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं आगे ब्रांड्स और प्रोडक्ट्स बताऊंगा जब आपको समझ में आएगा। उसके अलावा बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा होना चाहिए, अंदर का जो पार्ट है स्टेनलेस स्टील का होना चाहिए, मजबूत क्वालिटी हमने सिलेक्ट की है। वॉश प्रोग्राम्स मोस्टली आपको 6 वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं इस तरह के डिशवॉशर्स में और सफिशिएंट होते हैं। फ्लेक्सिबल ट्रे का ऑप्शन होना चाहिए और जो बस्केट है उसमें एडजस्टेबल हाइट होनी चाहिए, काफ़ी अच्छा होता है। वाटर कंजम्पशन 8 से 15 लीटर पर साइकिल रहेगा तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, इसके बीच में ही होना चाहिए। इंडियन यूटेंसिल्स के हिसाब से डिशवॉशर्स हमें सिलेक्ट करना है और वो आपको जरूर देखना चाहिए। वारंटी मिनिमम 1 साल के प्रोडक्ट पे होनी चाहिए और 5 साल की मोटर पे होनी ही चाहिए। Buying guide में सबसे आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, आफ्टर सेल सर्विसेज आपको देख लेनी चाहिए अपने एरिया की, क्योंकि इस तरह की जो डिशवॉशर्स हैं उनमें आफ्टर सेल सर्विसेज का काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन है। कस्टमर्स के फीडबैक है कि आफ्टर सेल सर्विसेज उनकी अच्छी नहीं है, तो आपको ज़रूर चेक करना चाहिए कि अगर आप सैमसंग का बाय कर रहे हैं तो आपके एरिया नियर बाय में, आपकी सिटी में सैमसंग की सर्विसेज है या नहीं, एलजी की है या नहीं, बॉश की है या नहीं। वैसे मैंने जो सिलेक्ट की है डिशवॉशर्स वो इन्हीं पैरामीटर्स पे सिलेक्ट किया है कि आपको आसानी से हर जगह उनकी सर्विसेज भी मिल जाए। दोस्तों इस वीडियो में हम 8 place setting, 12 place, 13 place, 14 place सबके बारे में बताएंगे। मेरे पास आपके लिए सबके लिए कुछ ना कुछ सजेशंस है, बस आप ये वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखते रहिएगा। दोस्तों आप शुरू करते हैं हमारे best dishwasher in India 2022 की लिस्ट, और इस लिस्ट को मैंने अलग-अलग जो प्लेसेस हैं उसमें डिवाइड किया है। तो अभी बात करेंगे हम 8 प्लेस सेटिंग वाला अगर आपको dishwasher चाहिए तो मेरे आपको दो सजेशंस रहेंगे। सबसे पहला मेरा सजेशन रहेगा वोल्टास का बीको, बहुत अच्छा चलता है, काफी बढ़िया मॉडल है, 8 प्लेस सेटिंग के साथ में आता है, बहुत अच्छी आपको क्लीनिंग मिल जाती है। इसे हम टेबल टॉप भी बोलते हैं। आप इसे किचन में अपने काउंटर के ऊपर रख सकते हैं, काफी बढ़िया रहेगा और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, इसकी वॉश क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और बहुत अच्छे से काम करता है। बात की जाए इसके फीचर्स के बारे में, दोस्तों इस dishwasher में 96 यूटेंसिल्स आपके आराम से आ जाते हैं। छः वॉश प्रोग्राम के साथ में आपको मिलता है, एलईडी डिस्प्ले आपको मिलता है और 30 सेकेंड क्विक वॉश का फंक्शन भी आपको इसमें मिल जाता है। आपको दो ट्रे बास्केट इसके अंदर मिलती है, Inbuilt Heat मिलता है जो 70 डिग्री तक पानी को गर्म करता है। वाटर कंजम्पशन की बात करें तो 8 लीटर पर साइकिल आपको वाटर कंजम्पशन लगता है, तो काफ़ी लेस वाटर के यूज़ में ये वॉशिंग हो जाती है। टू स्प्रे आर्म्स आपको मिलती है। इको मोड आपको इसमें देखने को मिलता है जिससे एनर्जी और वाटर दोनों को कंजम्पशन काफ़ी लेस होता है और ग्लास प्रोटेक्शन के साथ में ही आपको मिलता है। वारंटी की अगर बात की जाए तो दो साल की वारंटी आपको प्रोडक्ट पे और पाँच साल की मोटर पे मिलती है। नॉइस लेवल्स 49 डीबी आपको इसमें मिलते हैं और वेट की अगर बात की जाए तो 22.5 केजी वेट में ही आपको मिलता है। तो Voltas Beko का ये वाला मॉडल आपको कॉस्ट करता है तेईस हजार रुपए के लगभग। और अगर आपको इसकी करंट प्राइस जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां जाके जरूर चेकआउट कीजिएगा। ये ऑफर के टाइम पे अट्ठारह हज़ार सत्रह हज़ार के लगभग भी बिकता है, तो इस पर नजरें जमाए रखिएगा। अगर आपकी फैमिली में चार मेंबर्स भी हैं तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। हर जगह आप इसे रख सकते हैं और बहुत अच्छे से क्लीनिंग आपको मिल जाती है। इसके कस्टमर फीडबैक भी काफ़ी अच्छे हैं। दोस्तों best dishwasher में एट प्लेस सेटिंग में मेरा दूसरा सजेशन आपको रहेगा फेबर का ये वाला मॉडल। एट प्लेस सेटिंग वाला काफ़ी बढ़िया मॉडल है। तीन से चार मेंबर्स की फैमिली के लिए बढ़िया रहेगा। ये भी टेबल टॉप या काउंटर टॉप जिसे हम कहते हैं आता है, आप कहीं भी इसे प्लेस कर सकते हैं। बहुत अच्छे इफिशियंसी से काम करता है और इसमें भी काफ़ी अच्छे फंक्शंस हैं। बात की जाए इसके फीचर्स के बारे में, इस dishwasher में आपको छह वॉश प्रोग्राम मिल जाता है और सेल्फ क्लीनिंग का ऑप्शन इसमें काफ़ी अच्छा है। 90 मिनट्स फास्ट क्लीनिंग का ऑप्शन भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। 10 लीटर पर साइकिल वाटर का कंजम्पशन आपको इसमें देखने को मिलता है। इसमें इको वॉश सिस्टम दिया हुआ है जिससे जिससे इलेक्ट्रिसिटी और वाटर कंजम्पशन दोनों बच जाते हैं। एनर्जी सेविंग ये dishwasher है और साथ में डिले स्टार्ट का फंक्शन इसमें काफ़ी अच्छा है। आप जब चाहें जिस टाइम पे आप इसे सेट कर सकते हैं और उसी टाइम पे वो स्टार्ट होगा। Indian किचन यूटेंसिल्स के हिसाब से इसे डिजाइन किया गया है। वेट की अगर बात की जाए तो 25 केजी वेट आपको इसमें मिलता है। वारंटी की अगर बात की जाए तो दो साल की आपको प्रोडक्ट पे वारंटी और पाँच साल की इनर रस्ट पे वारंटी आपको इसमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों फेबर का ये मॉडल दो कलर में आपको मिलता है, ब्लैक कलर और silver colour. Black colour cost करता है आपको बीस हजार रुपए के लगभग और जो सिल्वर कलर है वो इक्कीस हजार तीन सौ रुपए के लगभग कॉस्ट करता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दूंगा, जरूर जाके इसे चेकआउट कीजिएगा। बहुत अच्छी आपको वॉशिंग क्वालिटी मिल जाती है और अगर आप कुछ बातें ध्यान में रखेंगे तो इसको आप काफ़ी अच्छे से यूज़ में ले सकते हैं। और वो कुछ बातें मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, वो आपको जरूर देखना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों best dishwasher की लिस्ट में 13 प्लेस सेटिंग में अगर आप कुछ ढूंढ रहे हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। यह है बॉश का 13 प्लेस सेटिंग वाला मॉडल। ये 2021 का मॉडल है और इसमें वाईफाई की टेक्नोलॉजी दी है, आप मोबाइल से ऐप से कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी का बेसिक वर्जन भी आता था पहले, अभी भी आता है, तो आप दोनों में से कुछ भी परचेस कर सकते हैं। हम बात करेंगे वाईफाई वाले मॉडल की, अपडेट वाले मॉडल की, और बहुत बढ़िया मॉडल है। इसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, क्लीनिंग क्वालिटी बहुत अच्छी इसमें निकल के आती है और बॉश की सर्विसेज कुछ सिटीज़ में बहुत अच्छी है।
और फीडबैक्स भी काफ़ी अच्छे रहे जो भी अभी तक इसके यूज़र हैं उनके। बात की जाए इसके फीचर्स के बारे में, दोस्तों ये dishwasher सिक्स वॉश प्रोग्राम के साथ में आपको मिलता है। इंडियन यूटेंसिल्स के हिसाब से इसे डिज़ाइन किया हुआ है। होम कनेक्ट का इसमें फीचर है जिससे आप इसे कनेक्ट करके कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं। थ्री स्टेज रेक्स का इसमें सेटिंग दिया गया है, तो आप तीन स्टेजेस में एडजस्ट कर सकते हैं इसकी हाइट। दोस्तों इसमें इंटेंसिव कढ़ाई प्रोग्राम का भी फीचर दिया गया है जिससे कड़े से कड़े दाग और कढ़ाई भी आप साफ कर सकते हैं। फास्ट क्लीनिंग का इसमें ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इको साइलेंट ड्रिवन ये मोटर है और बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। डोज असिस्टेंट का फंक्शन आपको इसमें देखने को मिलता है। Glass protection technology, aqua sensor, load sensor, आपको सारा कुछ इसमें देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस पे आपको दो साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है और दस साल की रस्टिंग पे वारंटी मिलती है। दस लीटर पर साइकिल वाटर का यूज होता है। नॉइस लेवल्स 52 डीबी है इसके और वेट की अगर बात की जाए तो 45 केजी वेट में आपको मिलता है। तो दोस्तों पाँच से छह मेंबर्स की फैमिली के लिए ये वाला मॉडल काफ़ी दमदार रहेगा। रिजल्ट इसके काफ़ी अच्छे हैं, फीडबैक इसके काफ़ी अच्छे हैं, इसे आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो विदाउट ऐप सपोर्ट और वाईफाई सपोर्ट का अगर आप लेंगे तो आपको फोर्टी थाउजेंड के लगभग मिलेगा और अगर आप वाईफाई वाला लेंगे 2021 का मॉडल लेंगे तो आपको लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड मिलेगा। करंट प्राइस जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया है, जरूर जाके चेकआउट कीजिएगा और अगर आपको समझ में आए तो आप वहां से परचेस कर सकते हैं। दोस्तों best dishwasher की लिस्ट में थर्टीन प्लेस मॉडल्स में दूसरा सजेशन मेरा आपको रहेगा सैमसंग का थर्टीन प्लेस वाला मॉडल। ये 2021 का मॉडल है। इन्होंने तीन मॉडल लॉन्च किए हैं इस रेंज में और थोड़ा-थोड़ा इन्होंने चेंजेस किए हैं, तो आपको उतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये जो मॉडल मैं आपको बता रहा हूँ ये सबसे कम प्राइस वाला मॉडल है इनका और चार वॉश प्रोग्राम के साथ में आपको मिलता है, लेकिन बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसके हैं और मुझे लगता है कि ये धीरे-धीरे काफ़ी अच्छा टॉप मॉडल बनने वाले हैं डिश वॉशर्स में, क्योंकि इसके अभी भी फीडबैक काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं और सैमसंग की सर्विस ऑल ओवर इंडिया बहुत अच्छी मानी जाती है। बात की जाए इसके फीचर्स के बारे में, दोस्तों पाँच से छः मेंबर्स की फैमिली के लिए ये मॉडल काफ़ी बढ़िया रहेगा। चार वॉश प्रोग्राम के साथ में आपको मिलता है और ऑयल ग्रीस फूड स्टेन्स काफ़ी अच्छी तरीके से निकाल देता है। एडजस्टेबल रिक्स आपको देखने को मिलती है। स्टेनलेस स्टील का इसमें टब मिलता है आपको जो काफ़ी ड्यूरेबल है। वाइड एलईडी इंडिकेशन आपको इसमें देखने को आराम से मिल जाता है। नॉइस लेवल्स की बात की जाए तो 52 डीबी आपको नॉइस इसमें देखने को मिलता है। फिंगरप्रिंट रेजिस्टेंस फिनिश इसको बनाया गया है। हाफ लोड पे भी आप इसे चला सकते हैं। चाइल्ड लॉक का फीचर आपको इसमें आराम से देखने को मिलेगा। लीकेज सेंसर्स इसमें दिए हुए हैं, तो अगर बॉटम से लीकेज करता है तो ऑटोमेटिकली वो सेंस कर लेगा। 41.5 केजी वेट में ही आपको मिलता है। 12 लीटर पर साइकिल वाटर का इसमें यूज होता है।
दोस्तों डिले स्टार्ट भी आपको इसमें देखने को मिलता है और साथ में कटलरी बस्केट आपको अलग से मिलता है इसके साथ में, और काफ़ी अच्छे फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं जो एक dishwasher में होने चाहिए। और साथ में इसकी वॉश क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसकी कस्टमर सपोर्ट काफ़ी अच्छा है, आपको कुछ भी ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस तरह का dishwasher खरीदते हैं, सैमसंग पे जाते हैं तो। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो अगर आप सिल्वर कलर या फिर स्टील कलर अगर आप लेंगे तो थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ के लगभग कॉस्ट करता है। और अगर आप व्हाइट कलर में लेंगे, दो कलर वेरिएंट में आता है, व्हाइट कलर में अगर आप लेंगे तो वो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के लगभग कॉस्ट करता है। और इसका, इसमें तीन वेरिएंट आपको मिलते हैं। जो सबसे टॉप वेरिएंट है उसमें आपको सिक्स वॉश प्रोग्राम भी मिलेंगे और सारे फीचर आपको उसमें देखने को मिलेंगे। उसमें ऑटो डोर ओपन का भी फी-, फीचर आपको देखने को मिल जाएगा और नॉइस लेवल्स उसमें फोर्टी टू डी बी है, लेकिन वो अभी अमेजोन पे अवेलेबल नहीं है। जब वो अमेजोन पे अवेलेबल होगा तो उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर डालूंगा। दोस्तों जरूर जाके चेकआउट कीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा और इसके सारे फीचर्स और सारा स्पेसिफिकेशन आप और अच्छे से वहां पे चेक कर पाएंगे। तो फाइनली बात करते हैं इस लिस्ट के आखिरी dishwasher से। अगर आप ढूंढ रहे हैं 14 प्लस सेटिंग में dishwasher, अगर आपकी फैमिली में 6 से 7 मेंबर्स हैं या फिर कम भी है और हाफ लोड पे आप चलाना चाहते हैं, आप स्ट्रेस फ्री अगर चाहते हैं डिश वॉशिंग करना, ये मॉडल आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। ये है एलजी का 14 प्लस सेटिंग वाला इन्वर्टर टेक्नोलॉजी वाला dishwasher. सबसे पहली बात तो एलजी बहुत अच्छा आपको सर्विस देता है और काफ़ी अच्छा मॉडल ये है, काफ़ी सक्सेसफुल मॉडल है। और इस मॉडल में आपको बहुत अच्छी सी क्लीनिंग भी देखने को मिलेगी, बहुत कम नॉइज भी देखने को मिलेगी और फीडबैक जो भी अभी तक के यूज़र हैं काफ़ी अच्छे फीडबैक आपको देखने को मिलते हैं। बात की जाए इसके अदर फीचर्स के बारे में, दोस्तों ये dishwasher आपको मिलता है 9 वॉश प्रोग्राम के साथ में। ट्रू स्टीम टेक्नोलॉजी इसमें है जिससे सोकिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है बर्तनों की और साथ में जो बर्तन पे स्पॉट्स बनते हैं सफ़ेद धब्बे वो इसमें नहीं बनते। क्वाड वॉश का इसमें प्रोग्राम दिया हुआ है जिससे 4 वॉशिंग आर्म काम करते हैं और साथ में मल्टी डायरेक्शन रोटेशंस उसमें चलता है तो क्लीनिंग एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी आ जाती है। इजी रेक प्लस का टेक्नोलॉजी इसमें दिया है जिसमें आप रेक में एडजस्टमेंट कर सकते हैं, हाइट ऊपर नीचे कर सकते हैं और बहुत अच्छा स्मूथ ऑपरेशन होता है रेक का। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी आपको मिलती है जिससे इसमें नॉइज़ बहुत कम प्रोड्यूस होता है, 45 डीबीज नॉइज़ है इसका और वाटर 10 लीटर पर साइकिल कंज्यूम होता है। आप इस dishwasher को हाफ लोड में भी चला सकते हैं और वेल जोन वॉश आपको मिलता है, पर्सनलाइज सेटिंग आप इसमें कर सकते हैं ऐप के जरिए, मशीन क्लीन रिमाइंडर्स आपको मिल जाते हैं ऐप के जरिए, स्मार्ट डायग्नोसिस आपको ऐप के जरिए मिल जाते हैं और डाउनलोड आप कर सकते हैं और भी ज़्यादा साइकिल्स ऐप के जरिए। तो इसमें वाईफाई और ऐप का सपोर्ट दिया गया है जो इस dishwasher को और भी ज़्यादा खास बनाता है। दोस्तों इस dishwasher पे आपको वारंटी मिलती है टू प्लस टेन ईयर की, यानी कि 2 साल की प्रोडक्ट पे वारंटी मिलती है और 10 साल की।
है उस पर वारंटी मिलती है। काफ़ी बढ़िया मॉडल है और इस समय ये आपको कॉस्ट करता है पचास हज़ार रुपये। ऑफर जब चलते हैं तो थोड़ा कम प्राइस में आपको मिल जाता है, लेकिन ये बहुत फुली इक्विपाइड है और सारे ही फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। इसे भी आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका भी लिंक डाल दूंगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उन इंपॉर्टेंट बातों के बारे में जो आपको जानना चाहिए एक dishwasher यूज़ करने से पहले। सबसे पहले बर्तन आपको ध्यान में होना चाहिए कि उस dishwasher में कौन से यूज़ करना है। स्टेनलेस स्टील के बर्तन आप यूज़ कर सकते हैं, सिरेमिक के बर्तन आप यूज़ कर सकते हैं, ग्लास के यूज़ कर सकते हैं और प्लास्टिक के। लेकिन इसके अलावा अगर आप एल्यूमिनियम के यूज़ करेंगे, नॉन स्टिक यूज़ करेंगे, आयरन के यूज़ करेंगे तो आपका dishwasher बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा और अंदर जो dishwasher की ऐसे स्टेनलेस स्टील लगी हुई है उस पर भी फ़र्क पड़ेगा और वॉश क्वालिटी पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। तो आपको ये चीज़ नहीं यूज़ करना चाहिए, हमेशा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, अगर आप dishwasher यूज़ करेंगे तो उसके अंदर एक लिक्विड डलता है, रिनसेट जिसे कहते हैं, वही आपको यूज़ करना है या फिर dishwasher वाला लिक्विड ही यूज़ करना है और dishwasher वाली टेबलेट ही यूज़ करनी है। उसके अलावा आपका जो घर का यूज़ करते हैं आप लिक्विड या फिर सोप, वो आपको बिल्कुल भी इसमें नहीं डालना है, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। दोस्तों थर्ड पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है, जब भी आप यूटेंसिल्स जमाएंगे dishwasher में तो उसमें बड़े पार्टिकल्स, फूड पार्टिकल्स आप पहले अलग कर दीजिए, उसके बाद ही जमाइए। इससे आपका फिल्टर काफ़ी लंबे समय तक काम करेगा और एफिशिएंसी जो dishwasher की है वो बढ़ जाएगी। फोर्थ बात जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, जब भी आप यूटेंसिल्स जमाएंगे हमेशा डाउनवर्ड होने चाहिए, यानी जो आपका बर्तन है वो उल्टा होना चाहिए और हमेशा एक के ऊपर एक बर्तन कभी नहीं आना चाहिए, उस तरीके से आपको जमाना है। उससे भी वॉश क्वालिटी काफ़ी अच्छी इंप्रूव होती है। दोस्तों फिफ्थ नंबर की बात जो हमेशा कुछ लोग अवॉइड कर देते हैं और फिर उनको वॉश क्वालिटी खराब मिलती है, जो रोटेटिंग आर्म होता है अंदर जिससे पानी का स्प्रे चलता है और जो अंदर रोटेट करता है, कभी-कभी वो बर्तन के रिस्ट्रिक्शन में आ जाता है। कुछ ऐसा बर्तन आपने इस जगह रख दिया है, वैसा रख देते हैं आप कि वो जो आर्म है वो घूम नहीं पाता है और अगर आप आधे घंटे के बाद, एक घंटे के बाद अपना dishwasher खोलेंगे तो आपको वैसे बर्तन मिलेंगे, वैसे ही क्वालिटी मिलेगी और फिर आप क्लेम करेंगे ब्रांड्स पे। तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि कहीं जालियों में से कोई दूसरा बर्तन आके और उस आर्म को रिस्ट्रिक्ट तो नहीं कर रहा, जरूर देखिएगा। दोस्तों सिक्स्थ बात जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है आपको जानना, जब भी आप dishwasher में बर्तन वॉश करते हैं और अगर वो बर्तन पे सफ़ेदी आने लगे हल्की हल्की या फिर ड्राइनेस आपको दिखने लगे, इसका मतलब ये है कि वाटर का हार्डनेस काफ़ी ज़्यादा है और आपने सही पैरामीटर्स और सही तरीके से वाटर हार्डनेस की सेटिंग नहीं की है dishwasher में, या फिर आपने या फिर इंस्टॉलेशन टीम ने, ये दोनों ही जिम्मेदार होती है इसमें। तो आपको अगर एक अच्छी सेटिंग करना है तो आपको पहले वाटर का हार्डनेस चेक करना होगा। हार्डनेस चेक करने के बाद में रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ सॉल्ट डालना होगा, रिंस डालना होगा और सोप वही यूज़ करना होगा जो dishwasher का है, और उसके बाद में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों सेवन्थ नंबर पे बात आती है फिल्टर क्लीनिंग की, और फिल्टर क्लीनिंग अगर आप वंस इन अ मंथ कर देंगे तो आपका जो dishwasher है उसकी इफिशियंसी बहुत अच्छी से निकल के आएगी और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों एट्थ पॉइंट आपके लिए ये है कि जब भी आप कोई यूज़ करेंगे dishwasher तो इंश्योर करें कि आपके घर में अर्थिंग कनेक्टिविटी है प्रॉपर, क्योंकि कई बार देखा गया है कि उसमें आपको हल्के हल्के शॉक लगने के चांसेस मिलते हैं और अगर आपकी अर्थिंग प्रॉपर रहेगी घर में तो बहुत बढ़िया ये काम करेगा। और सबसे आखिरी बात जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, मुलाकात दोबारा होती रहेगी और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों फाइनली बात करते हैं कि कितना खर्चा आपका आने वाला है अगर आप ये dishwasher यूज़ करते हैं। तो मैक्सिमम जो जाता है 1.2 किलोवाट तक आपका जाता है पर घंटे अगर आप यूज़ करते हैं तो। ये देखा गया है मोस्टली जितने भी dishwasher है उसमें। और अगर आप 1.2 के कैलकुलेशन, किलोवाट के कैलकुलेशन से चलेंगे और अगर आपके यहाँ यूनिट जो बिल है पर यूनिट आपका सेवन रुपीज़ आता है, तो तकरीबन आपका पर डे 25 से 30 रुपए के बीच में लगने वाले हैं। अगर आप तीन साढ़े तीन घंटा dishwasher चलाते हैं तो 25 से 30 रुपीज़ लगने वाले हैं। तो साल भर के आप मान के चलिए कि 9000 से 10000 के बीच में आपकी कॉस्टिंग जाएगी अगर आप ऑपरेट करते हैं एक dishwasher. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। यहाँ गोला आया है, प्लीज उसे दबा दीजिए, ये सब्सक्राइब का बटन है, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो में आखिरी तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।